तो दोस्तों, आज हम बनाने जा रहे हैं राजस्थान की फेमस बाफला बाटी। आज ये बाटी बिल्कुल नए तरीके से बनाएंगे, जैसे ढाबा और रेस्टोरेंट में बनती है। बनाना बहुत ही आसान है और इस बाटी को आप एक बार बनाएंगे ना तो बार-बार बना के इसे खाएंगे। तो नमस्कार दोस्तों, Mamta ki Rasoi में आपका स्वागत है। मैं ममता दुबे आज बनाने जा रही हूँ राजस्थान की फेमस बाफला बाटी। मेरी ये बाफला बाटी की रेसिपी आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिएगा ताकि जब भी हम कोई नई रेसिपी अपलोड करें उसकी नोटिफिकेशन आपके पास जाए और आप सबसे पहले मेरी रेसिपी देख पाएँ। तो देर किस बात की, चलिए शुरू करते हैं बनाना बाफला बाटी। ये बनाने के लिए मैंने लिया है डेढ़ कप गेहूं का आटा। आप चाहें तो एक कप गेहूं का आटा और आधा कप बेसन ले सकते हैं। उसके बाद मैंने थोड़ा सा हल्दी पाउडर और नमक डाल दिया है। इसके बाद हम एक चम्मच सौंफ डालेंगे, साबुत सौंफ। एक चम्मच साबुत धनिए को मैंने थोड़ा सा दरदरा कूट के डाला है। फोर टेबल स्पून मैंने ऑयल डाला है और उसके बाद डाल देंगे थोड़ा सा बेकिंग सोडा, लगभग दो से तीन पिंच बेकिंग सोडा डाला है। आज इस बाफला बाटी को मैंने ऑयल में बनाया है क्योंकि मेरे सब्सक्राइबर बार-बार ये पूछते हैं कि बाटी में घी की जगह कुछ और डाल सकते हैं क्या, तो आज मैंने रिफाइंड ऑयल में ही ये बाटी बनाई है। सारी चीज़ों को बहुत अच्छे से मिला लिया है, आप देख पा रहे होंगे। अब थोड़ा-थोड़ा पानी डालेंगे और इसका एक सख्त डो लगाएंगे। डो नरम बिल्कुल मत करिएगा, जैसे थोड़ा सा सख्त डो लगाएंगे तो बाटी हमारी अच्छी बनके तैयार होगी। तो यहाँ पे देखिए हमारा डो बिल्कुल रेडी है। तो अब हम क्या करेंगे, इस तरीके से इसे गूंथ के एक साइड में रखेंगे और फिर इसे दो से तीन मिनट के बाद ही हम इस तरीके से रोल कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से मैंने कर लिया है। सारा डो हमने लेके इस तरीके से रोल कर लिया और इसे रोल करने के बाद अब हम कट कर लेंगे बराबर बराबर हिस्सों में। इस तरीके से जितनी बाटियां बनेंगी ना वो एक साइज़ की बनेंगी। तो अब यहाँ पे हम इस तरीके से लोइयां बना बना के रख लेंगे। सारी लोइयां एक साथ बना के हमने इकट्ठा रख ली है। ये देखिए अब हम बाटी बनाना शुरू करते हैं। एक लोई उठाएंगे और उसे बेल लेंगे। इसे डस्ट करने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं है क्योंकि इसमें हमने मोयन दिया है, इसकी वजह से ये बिल्कुल चपकती नहीं है और अच्छे से बन जाती है। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे बेल लिया है एक चपाती। चपाती पतली नहीं बेलेंगे, चपाती हल्की सी मोटी ही बेलेंगे ताकि बाटी हमारी अच्छी बन के तैयार हो। तो ये देखिए यहाँ पे चपाती बन के रेडी है। अब मैं क्या करूँगी, इसे इस तरीके से कट कर लूँगी। ये देखिए एक एक इंच के अंतर पे मैंने कट कर लिया है। मैंने यहाँ पे नाइफ़ का यूज़ किया है, आपके पास पिज़्ज़ा कटर है तो आप उससे भी कट कर सकते हैं। और ये देखिए जो साइडों का हिस्सा है ना, पहले उसे मैं इस तरीके से रोल कर लेती हूँ। ये देखिए यहाँ पे इस तरीके से हमने रोल कर लिया है। बस एक एक पीस के ऊपर रखते जाएंगे और इस तरीके से रोल करते जाएंगे। आप देख पा रहे हैं वीडियो में, बिल्कुल इसी तरीके से आपको रोल करना है। ये साइड वाला पीस भी मैंने ले लिया है और इसमें इस तरीके से रख के रोल कर दिया है।
ये देखिए, एकदम नया तरीका है बाफला बाटी बनाने का। और जब आप खाते हैं ना तो एक एक परतें इनकी अलग अलग खुल जाती हैं, खाने में बहुत ही टेस्ट अच्छा लगता है। तो आप इस तरीके से बाफला बाटी बनाइएगा, बहुत जल्दी भी बन जाती है और ये डर नहीं रहता कि घर में बाफला बाटी बनाई है तो वो कच्ची होगी, बहुत अच्छे से ये पक जाती है। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से रोल कर लिया है। जो लास्ट का रोल करने के बाद ये हिस्सा है ना, इसे अच्छे से लॉक करिएगा ताकि ये पानी में जाने के बाद खुले ना। ये देखिए थोड़ा सा प्रेस कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से मैंने लॉक कर लिया और यहाँ पे प्रेस कर लिया। इसी तरीके से सारी बाफला बाटी मैंने बना के तैयार कर ली है। तो ये देखिए प्लेट में रख ली है सारी बना के मैंने। और ये देखिए उतने आटे में मैंने यहाँ पे पाँच बाफला बाटी बना के तैयार कर ली है। आप अपने ज़रूरत के हिसाब से बना सकते हैं। यहाँ पे गैस पे मैंने रखा है पानी। पानी अच्छे से बॉयल हो रहा है, इसमें डालेंगे एक चम्मच ऑयल ताकि जब ये बाफला बाटी हम पानी में डालें तो ये बाटियाँ आपस में चपके ना। तो ये देखिए यहाँ पे ऑयल डालने के बाद इन बाटियों को डाल देंगे और इसे डाल के हम 20 मिनट से 15 मिनट तक, मैंने यहाँ पे 15 मिनट ही इसे पकाया है, 15 मिनट तक इसी तरीके से हम बाफला बाटी को पकाएंगे ताकि ये बहुत अच्छे से अंदर तक पक जाए। थोड़ा सा इस तरीके से हल्के हाथों से चम्मच से पलट लेंगे ताकि दूसरे साइड से भी अंदर तक अच्छे से ये पक जाए। तो यहाँ पे देखिए आप देख पा रहे होंगे 15 मिनट के बाद ये बाफला बाटी बहुत अच्छे से हो चुकी है, पक चुकी है। तो मैं इसे इसी तरीके से सावधानी से निकाल लूँगी और इसे निकाल के हम 15 से 20 मिनट पंखे की हवा में रख देंगे। आपके पास टाइम है तो आधे घंटे आप ऐसे ही छोड़ दीजिए। और ये देखिए ये अच्छे से सूख जाती हैं। अगर आप पंखे की हवा में इसे 15 मिनट छोड़ देते हैं तो ये सूख चुकी है। ये देखिए बहुत ही अच्छी बन के तैयार हुई है। तो यहाँ पे हमारे पास है बाटी मेकर, तो मैंने उसे गर्म कर लिया है और उस पर इन बाटियों को अच्छे से अलट पलट के सेक लेंगे ताकि ऊपर से जो इसका टेस्ट है ना बहुत ही अच्छा और क्रिस्पी बन के तैयार हो। तो ये देखिए इस तरीके से मैंने सेक लिया है। आपके पास बाटी मेकर नहीं है तो बिल्कुल परेशान होने की बात नहीं है। आप कढ़ाई में थोड़ा सा घी डालिए और घी में अच्छे से बाटियों को मीडियम फ्लेम पे सेक लीजिए, उससे भी बाटियाँ बहुत अच्छी बन के तैयार हो जाती हैं। ये देखिए इस तरीके से अलट पलट के सारी बाटियों को मैंने सेक लिया है। तो अब हम इसे एक एक करके उतार लेंगे। ये देखिए आपको नज़दीक से दिखा रही हूँ, बहुत ही अच्छी लाजवाब सी बन के तैयार हुई हैं। और अब मैंने इसे सर्व कर लिया है। तो आप देख पा रहे होंगे ऊपर से लगाएंगे घी, और घी लगाने में कंजूसी बिल्कुल मत करिएगा, घी बहुत अच्छे से लगाइएगा क्योंकि घी लगाने से बाटियों का स्वाद कई गुना बढ़ जाता है। तो यहाँ पे हमने लगा दिया है घी। ये देखिए और इसे इस तरीके से थोड़ा सा दबा लेंगे ना तो ये अच्छे से इस तरीके से खुल जाती हैं और खुलने के बाद जो घी है ना अंदर तक बहुत अच्छे से जाता है, फिर बाटी खाने में बहुत ही अच्छा स्वाद आता है। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से मैंने सारी बाटियों को घी लगा के तैयार कर लिया है। आप इसे भरते से खाएं, दाल से खाएं या फिर चटनी से खाएं या फिर किसी अचार से खाएं, खाने में बहुत ही अच्छा टेस्ट है। ये देखिए एक एक परतें इसकी अलग-अलग खुल जाती हैं, मैंने पहले भी कहा था। ये देखिए लाजवाब सी बाटी हमारी बन के तैयार है। तो आप इस बाटी की रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा और इसे बनाने में बिल्कुल दिक्कत नहीं आएगी। अगर आप सारे तरीके से इस तरीके से बनाएंगे, सारा जो हमारा तरीका है उसे फॉलो करेंगे तो आप अच्छे से बाफला बाटी बना लेंगे। मिलते हैं एक नए दिन और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों एंड टेक केयर।